नमस्कार, मैं हूं सौरभ द्विवेदी, आप देख रहे हैं the Lallantop dot com. मेरा नाम सौरभ द्विवेदी है। मेरे माथे पर कोई धार्मिक पहचान नहीं है, मेरी देह पर कोई धार्मिक सिंबल नहीं है। इसके बावजूद अगर किसी सार्वजनिक जगह पर मेरा नाम पूछा जाएगा तो उसके बाद मुझे तंग नहीं किया जाएगा, ऐसी मैं उम्मीद करता हूं। मैं उम्मीद करता हूं कि कोई भी सड़क पर चलने वाला लंपट, लुच्चा, बदमाश आकर मुझसे मेरे हिंदुस्तानी होने का सबूत नहीं मांगेगा। मेरे हिंदुस्तानी होने का सबूत ये है कि मैं इस मुल्क की बेहतरी के लिए काम करता हूं। मेरे हिंदुस्तानी होने का सबूत ये है कि जो सब लोग इस मुल्क को खराब करने की कोशिश कर रहे हैं उनकी हरकतों को देखकर मुझे गुस्सा आता है। ये मैं आवेश में आपसे क्यों बात कर रहा हूं? क्योंकि दिल्ली में इस तरह की एक लंपटई हुई है। ये 8 अप्रैल 2018 का मामला है। रविवार की रात दिल्ली में एक आदमी डीटीसी की बस में बैठा था। बस का नंबर 116, बस शाहबाद डेयरी से जेजे कॉलोनी की तरफ जा रही थी। जो आदमी बैठा था वो एक मौलवी था। मौलवी थे, उन्होंने टोपी पहन रखी थी। दो लोग उनके पास आए, पूछा हिंदुस्तानी हो? उन्होंने जाहिर सी बात है कि हाँ में सर हिलाया। तो वो दोनों लोग बोले साबित करो, बोलो Jai Mata Di, बोलो जय श्री राम। पहले वो आदमी डरा, हिचका, मगर उसे अपनी जान बचानी थी। उसे वो सारे मंजर याद आ गए जो इससे पहले उसने टीवी की स्क्रीन पर और अखबारों में देखे थे कि कैसे ऐसा नहीं बोलने पर बेइज्जत किया जाता था, कई बार जान से मार दिया जाता था। ऐसे में वो ये सब कुछ बोलता रहा। इसके बावजूद वो दो लोग रुके नहीं, उन्होंने उसकी दाढ़ी खींची, उसकी टोपी छीन कर फेंक दी और जब विरोध किया तो पीटा। सब कुछ बस के अंदर हो रहा था, ड्राइवर कंडक्टर देख रहा था। कुछ एक पैसेंजर्स ने बीच बचाव की कोशिश की और उसको भी चुप करा दिया उन दो बदमाशों ने, और फिर वो बस से उतर गए। इस आदमी का नाम Maulana Aftab Aalam, 27 बरस के हैं, दिल्ली में Bawana में जेजे कॉलोनी है, यहीं पर रहते हैं। यहाँ की मस्जिद अबू बकर में इमाम हैं, बच्चों को पढ़ाते हैं। क्या पढ़ाते होंगे? ईश्वर अल्लाह तेरो नाम, सबको सन्मति दे भगवान। सन्मति कैसी कि आफताब आलम ने जब शिकायत की तो पुलिस आई, मौके पर गई, रात भर उनको थाने में रखा, सुबह रिलीज किया। आफताब आलम परेशान हैं, लेकिन आफताब आलम अगले रोज़ भी बच्चों के पास गए हैं, उन्हें बेहतर नागरिक बनाने के लिए, उन्हें तालीम देने के लिए। शिक्षा जो हमें आपको शुरुआत से मिली है कि ये देश बहुत संघर्षों के बाद एक हुआ है, सबके संघर्षों के बाद एक हुआ है, सबके पुरखों का लहू इस मिट्टी में मिला हुआ है, ये सबका देश है।
हम भी यही कहते हैं, संविधान भी यही कहता है। और कोई संविधान नहीं कहता है कि कोई भी लंपट आए और किसी धार्मिक नारे को उछालकर आपसे आपकी देशभक्ति का सबूत मांगे। जय श्री राम, करुणा वाले राम, राम कितने आंसू रो रहे होंगे ये सारे हालात देखकर। जय माता दी। हमने बचपन में भजन सुना था कि पूत कपूत सुने हैं जग में, ना माता सुनी कुमाता। करुणा का सबसे बड़ा प्रतीक माँ, और उस माँ और उस राम के नाम पर मेरे मुल्क में, मेरे मुल्क की राजधानी में क्या हो रहा है आप खुद देख लीजिए और खुद से सवाल पूछिए कि दूसरे संप्रदाय के प्रति पूर्वाग्रहों को पालते पालते कि आपके भीतर इतनी नफरत भर गई है कि आप इस तरह की हिंसा की घटनाओं को जायज़ ठहराने लगे हैं। ये जहर यहीं नहीं रुकेगा। एक पाकिस्तान निकल चुका है और कितने टुकड़े होंगे हमारे मुल्क के धार्मिक भेद के नाम पर। मैं आपसे ये सब कह रहा हूँ, मेरे दिमाग में चल रहा है कि वीडियो की ड्यूरेशन बड़ी हो रही है, लेकिन इसके समानांतर मुझे कठुआ का गैंगरेप याद आ रहा है, जहां पर एक आठ साल की फूल सी बच्ची का निर्ममता से गैंगरेप किया गया, देवस्थान पर उसको छिपाया गया, वहां पर भी गैंगरेप हुआ, सिर्फ इसलिए क्योंकि उस बच्ची के संप्रदाय को, बक्कर वालों को गांव से बाहर भगाया जाना था, भगाया जाना था। और फिर पूरी बेशर्मी के साथ नेता, वकील सब आरोपियों के बचाव में सामने आ रहे हैं और पुलिस को उसका काम नहीं करने दे रहे हैं। ये भेद आज संप्रदाय के स्तर पर है, कभी जाति के स्तर पर होता है, कभी लिंग के स्तर पर होता है, और इसकी चपेट में हम में से कोई भी आ सकता है। चपेट से बचने का सिर्फ एक तरीका है कि विधि सम्मत ढंग से रहें और अपने भीतर की करुणा, अपने भीतर की मानवता को बचा कर रखें। आप देख रहे हैं the Lallantop dot com. शुक्रिया।